Gum Hai Kisi Ke Pyar Mein दिलचस्प मोड़ और मोड़ दिखाएगा। पहले यह देखा गया था कि देवी विराट को सई की देखभाल करने और उसे रोकने के लिए कहती है। वहीं इस बार विराट भी सई को नहीं रोकने और उसे जाने देने की ठान चुके हैं। जब पत्रलेखा विराट और देवी की चर्चा सुनती है तो उसने बीच बीच में अपनी नाक थपथपाई और विराट को सई के खिलाफ उकसाया। देवी अपना आपा खो बैठती हैं, जहां वह विराट और पत्रलेखा दोनों पर भड़क जाती हैं। पाखी भी सई पर देवी को हमेशा उनके खिलाफ बोलने की ट्रेनिंग देने का आरोप लगाती है। हालांकि देवी विराट को एक टैग लाइन देती है कि जल्द ही वह पाखी के बुरे पक्ष को देखेगा और उसे अपनी बड़ी गलती का एहसास होगा। दूसरी तरफ मिताली नाग ने अपनी और आयशा सिंह उर्फ सई की यह तस्वीर साझा करते हुए कहा कि देवी के विराट पत्रलेखा पर भड़कने के ठीक बाद और दोनों मुस्कुरा रहे हैं। देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है। Gum Hai Kisi Ke Pyar Mein दिलचस्प मोड़ और मोड़ दिखाएगा। पहले यह देखा गया था कि पाखी विराट के प्रति दीवानी हो गई है क्योंकि वह किसी तरह विराट को अपने जीवन में चाहती है, इसलिए पाखी सम्राट के करीब जाने की कोशिश करती है और विराट को जलन महसूस कराती है, जबकि पाखी यह समझने में विफल रहती है कि विराट केवल सई से प्यार करता है, पाखी से नहीं। इसलिए पाखी सम्राट से पूछती है कि क्या वे सप्ताहांत की छुट्टी बिताने के लिए महाबलेश्वर जा सकते हैं। पाखी विराट को दिखाना चाहती है कि वह सम्राट के साथ खुश रह सकती है और वहां आनंद ले सकती है। सम्राट पाखी के इरादों पर शक करता है और उससे सवाल करता है कि जब पाखी हाँ कहती है तो विराट सई के रूप में महाबलेश्वर वहां क्यों गए? क्या सम्राट पाखी लेने को राजी होगा? देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है।